हेलो फ्रेंड वेल्कम बेक टो माई चैनल फ्रेंड से देखिए आज हमने ये कैप बनाई है और ये कैप हमने 9-18 महिने के बच्चे तक के लिए बनाई है ये देखिए पहले हम इसकी जो कार्डेगन है वो उसकी वीडियो डाल चुके हैं और उसकी मैचिंग कैप बनाएंगे आज देखिए देखते हैं कैप हमने कैसे बनाई और ये कैप 9-18 महिने के बच्चे के लिए है तो चलिये कैप बनाना शुरू करें कार्डेगन ईससे चोटे में की थी कि देखे दिकरे चलिए इस तरह से हम इसको बना लेते हैं यह सब्सक्र इसके नि इन उख चलिए इस तरह से 10 में के यूटर बना लेंगे लिए यह इसकी फर्स्ट रोव है इसको इस तरह से उल्टा बनाएंगे और इसकी हम आठ साईड बनालेंगे दोनों साइड से उल्टी-उल्टी तो एक साइड ये एक लाइन जैसे यहाँ पर आई है चार लाइने इस तरह से आएंगे उल्टी-उल्टी तो आठ साईड बनाने के बाद फिर आपको हम दिखाते हैं कि अब देखिए हमने 8 सलाइगा बना लिए एक दो तीन चार चार लाईन paar साइड में आ गए है तो 8 सलाइगा इसकी क्पिलेट हो गए है अब इसको देखिये हम कैसे बनाेंगे के इसमें 2 सलाइगा और बना लेते हैं यह सीधी साइड से सीधी होगी और उल्टी साइड़ परचान होती है जहां से हमने शुरू किया था इसकी सीधी साइड है तो सीधी साइड से इसकी हम यह देखे सीधी सलाई बनाएंगे और इसके बाद उल्टी साइड से इसकी एक सलाई उल्टी बनाएंगे तो यह दो सलाई इसकी और बना लेते हैं सीधी साइड से सीधी और उ एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे फंदे हमने परपल से बना लिए, दो फंदे ऐसे ही उतार लेंगे, फिर छे फंदे हम परपल कलर से बना लेंगे, दो, तीन, चार, पांच, छे, और दो फंदे ये उतार लेंगे, फिर से छे फंदे बन लेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, और दो फंदे इस तरह से उतार लेंगे, यह पूरी सलाई हम इसी तरह से बनाकर इसकी कम्प्लीट कर लेंगे यह देखिए पूरी सलाई बना लेते हैं यह देखे सीधी साइड से पूरी सलाई हमने इसकी बनाकर कम्प्लीट कर ली है अब इसकी उल्टी साइड पर आएंगे उल्टी साइड से देखे ये फंदा मैंसे उतारेंगे और उल्टी साइड से इसकी सीधी सलाई बनाएंगे जो फंदे बुने हुए हैं उनको तो हम बुन लेंगे फिर धाग अपनी साइड करेंगे और ये दो फंदे बिना बुने थे तो इनको हम ऐसे उतार लेंगे फिर धागा पीछे करेंगे, 6 फंदे बुन लेंगे परपल कलर से, यह दिखिए, धागा अपनी साइड लेकर आएंगे, 2 फंदे हम इस तरह से उतार लेंगे, उल्टी साइड से इसको हमें सीधा बनाना है, तो यह इसकी डिजाइन की दूसरी सलाई है, पूरी सलाई हम इसी तरह से इसकी बना कर कंप्लीट कर लेते हैं, यह देखिए, इस सलाई बना लेते हैं, यह देखिए, दो सलाई हमने यह बना ली है, परपल कलर लगा कर, अब यहां से देखिए, इसकी तीसरी सलाई बनाएंगे, तीसरी सलाई भी हमें, जैसे हमने दो उनके से बनानी है जो फंदे बुने हुए हैं उनको थो हम बुन लेंगे और जो फंदे लिये हैं उनको भिना बुने लेंगे दो फंदे इस तरह से उतार लेंगे ये दो फंदे उतार लिए, छे फंदे बुन लेंगे, दो फंदे उतार लेंगे, इस तरह से पूरी सलाई हमें बनानी है, ये इसके डिजाइन की तीसरी सलाई है, और सीधी साइड है, सीधी साइड से इसको सीधा बना लेंगे, तो ये सलाई कम्प्लीट करते हैं, देखे, त के इंटわかेgoing का अरहा हम से एक चुछ करेंगे दाखा से और यहां से इसको मा में पूरा आंगे जैसे उमने पहला ही इसको में पाइश। जो क्वाइब से पीच्छ बाना से दिकार यह सिसे पर शाखा रहा है तोन दाखा कि अपनके मिज़ा नहली है दो हमाना खाए ev innovator 00 ne सीधे बनां लेंगे ये इसकी चोथी सलाई है और उर्टी साइड है धागा अपनी साइड 2 फंदेश तरह से उतार लेंगे तो यह पूरी सलाई हम इसी तरह से बना कर कम्प्लीट करते हैं यह देखे चार सलाईयां हमने इस तरह से इसकी बना ली है अब पांच वी सलाई हम बेस कलर से बनाएंगे वाइट कलर से यह पूरी सलाई वाइट से ही बना लेंगे और देखे सीधी बनानी है सीधी साइड से इस सलाई को हम सीधा बनाएंगे, इस तरह, यह पूरी सलाई इसकी सीधी बना लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे, इस तरह से यह फंदे भी हमें बुनने हैं, जो हमने उतारे थे, इनको भी बुनेंगे, चार सलाईों में इनको हमने इस तरह से ही उतारा था, लेकिन इस सलाई में हम सारे फंदे इसके बुन लेंगे, यह दिखे इस तरह से, पूरी सलाई बना लेते हैं, यह देखे पूरी सलाई हमने सीधी बना लिया सीधी साइड से, अब उल्टी साइड से इसकी उल्टी सलाई बना लेंगे ये फंदा ऐसे उतार लेंगे और पूरी सलाई इसकी उल्टी बना लेते हैं इस तरह से पूरी सलाई बना कर इसकी कम्प्लीट हम कर लेते हैं उल्टी ये देखिए उल्टी साइड से हमने इसकी उल्टी सलाई बना ली है अब इसके सीधी साइड पर हैं और सीधी साइड से देखिए फिर से हम यह purple color इसे में लगाएंगे, अब कि सलाई में हमें क्या चेंज करना है, दो फंदे तो यह देखिए जो हमने skip किये थे, जो 6 फंदे हम purple color से बनाएंगे, तो इनको हम बीच में रखेंगे, 2 फंदे इस सा के बुन लेंगे तो देखिए दो फंदे तो हम यहां पर यह बुन लेंगे अब जो यह छे फंदे थे दो इनमें से हमने बुन लिए जो बीच वाले दो फंदे इनको हम स्किप करेंगे अब बचे यह दो फंदे तो इनको हम बुन लेंगे एक दो यह फंदे सेंटर में आएं बहुत ही आसान यह दीजाइन है लेकिन लगता बहुत प्यारा है इसमें स्वेटर भी जल्दी जल्दी बन जाते क्योंकि इसमें कुछ भी जंजट नहीं है वस बुनते जाओ देखिए दो चार चेंट दो फंद फिर चेंट इस तरह से एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, फिर दो फंदे उतार लेंगे, यह देखिए, अब यही डिजाइन हमें यहाँ पर बनाना है, इसके बाद जब यह डिजाइन कंप्लीट हो जाए, फिर हम यह जैसे शुरू में हमने यहाँ से छे फंदे बताए थे, फिर छे फंदे पर पल दो इसकिप करेंगे, छे फंदे पर पल से दो इसकिप कर लेंगे, तो इस तरह से इसको continue आगे बनाएंगे, तो बस इसको थोड़ा सा बना लेते हैं, इसके बाद आपको दिखाएंगे, यह देखिए, इसको हमने इतना बना लिया है, एक, दो, तीन, चार, चार डिजाइन बना सकते हैं, यह आपकी चोईस है, लेकिन में इसमें आपने चार ही डिजाइन बनाऊंगी, उसे थोड़ा सा प्लेन बनाऊंगी, ताकि उपर नीचे से वाइट इसका दिखे, और यह डिजाइन इसमें ज्यादा दिखे, तो इसको सीधा सीधा ही बनाएंगे, सीधी साइ देखे, तो इसको बना लेते हैं, फिर दिखाएंगे, यह देखे, इसको हमने इतना बना कर कम्प्लीट कर लिया है, देखे, साड़े पांच इंची कम्प्लीट है, अब इसको यहां से हम घटाना शुरू करेंगे, यह देखे, एक फंदा तो ऐसे बुन लेंगे, इसके बा देखे, दो-दो फंदे हम एक साथ बुनते जाएंगे, इस तरह से हमारे पास यहां पर आदे फंदे रह जाएंगे, देखे, तो पूरी सलाई हम इसी तरह से बना लेते हैं, दो-दो फंदे एक साथ बुनते हुए, यह देखे, पूरी सलाई हम ने इसकी सीधी सहर से इस तरह से बना कर कम्प्लीट कर ली है, अब इसकी उल्टी सलाई बनाएंगे, यह फंदा वैसे उतार लेंगे, और पूरी सलाई इ इस तरह से पूरी सलाई बनाकर कम्प्लीट कर लेते हैं तो देखें उल्टी साइड से स्कूम ने बनाकर कम्प्लीट कर लिया है अब इसकी फिर से सीधी साइड पर आ गए और यहां से देखें इसमें फिर से फंदे घटाएंगे यह फंदा ऐसे बुन लेंगे और दो फंदों का एक फंदा हम बना लेंगे फिर से हम दो दो फंदे एक साथ बुन लेंगे तो यहां पर फंदे हमारे पास काफी कम हो जाएंगे देखें इस तरह से इस फंदे हम घटा लेते हैं यह देखें पूरी सलाई इसी तरह से बना लेंगे इसकी बाद उल्टी साइड से इसकी उल्टी सलाई बना लेंगे यह देखें उल्टी साइड से भी इसको हमने बनाकर कंप्लीट कर लिया है अब हमारे पास इसमें देखें एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारे बारे तेरे चोदे पंद्रे सोले सतरे अठारे उननीस फंदे हैं अब इनको हम देखें धागे पर उतार लें इस तरह से इस सारे फंदे अब उतार लेते हैं देखें अब इसको हम इस तरह से खींच लेंगे इसको हम खीच कर यहां पर नोट लगा देंगे और यहां से यहां तक इसको हम सील लेते हैं फिर आपको दिखाते हैं यह देखें यहां से इसको हमने सील लिया है यह देख सकते हैं और इस तरह से कैप बनकर रेडी है इसके लेंट आपको दिखाते हैं यह देखिए पोने छैंच यह तैया है तो फ्रेंड्स यह थी आज की वीडियो यह देखिए काफी स्पेस एस में अच्छे से आ जाएगी तो आप लोग भी बनाएं और कमेंट करके बताएं कि आप कोई कैप कैसी लगी पसंद आए तो चैनल को सबस्क्राइब करें वीडियो को लाइक करें जादे से जादा शेयर करें और बैल आइकन प्रेस करना ना बूलें तो फ्रेंड्स मिलते हैं अपनी अगली नई वीडियो में थैंक यू